नमस्कार, मैं हूं अंशिता। सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड रद्द क्या किया, राजनीति के गलियारों में चर्चा होने लगी कि लगता है रामलला बीजेपी से कुछ नाराज चल रहे हैं, क्योंकि मोदी सरकार पर तो एक के बाद एक मुसीबत आती जा रही है। एक तरफ किसान आंदोलन पार्ट टू शुरू हो गया है, दूसरी तरफ पहलवानों ने भी आंदोलन की धमकी दे दी है और छोटे मोटे तो ना जाने कितने आंदोलन देश में चल ही रहे हैं। और अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी चुनावी चंदे पर चाबुक चलाकर बीजेपी की सांस ही अटका दी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड को असंवैधानिक ठहराते हुए उसे रद्द कर दिया। सीजेआई के नेतृत्व वाली सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की संविधान पीठ ने इस संबंध में फैसला सुनाया। शीर्ष अदालत ने कहा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को 2019 से अब तक चुनावी बॉन्ड से जुड़ी पूरी जानकारी देनी होगी। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में कहा कि चुनावी बॉन्ड योजना आयकर अधिनियम की धारा एक सौ उनतालीस द्वारा संशोधित धारा उनतीस एक सी और वित्त अधिनियम 2017 द्वारा संशोधित धारा तेरह बी का प्रावधान अनुच्छेद उन्नीस एक ए का उल्लंघन है। लीजिए, कोर्ट ने तो इसे सीधे सीधे सूचना के अधिकार का भी उल्लंघन बता दिया। आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो शीर्ष अदालत ने आदेश दिया कि चुनावी बॉन्ड जारी करने वाला बैंक यानी कि भारतीय स्टेट बैंक चुनावी बॉन्ड प्राप्त करने वाले राजनीतिक दलों का विवरण और सभी जानकारी जारी करेगा। उन्हें 6 मार्च तक भारत के चुनाव आयोग को सौंप देगा। ईसीआई इसे 13 मार्च तक आधिकारिक वेबसाइट पर प्रकाशित करेगा, यानी पूरी जानकारी देनी होगी। इसके बाद राजनीतिक दल इसके बाद खरीदारों के खाते में चुनावी बॉन्ड की राशि वापस कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट के इसी फैसले ने मोदी सरकार को करारा झटका दे दिया है। अब सवाल यह है कि आखिर सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के मायने क्या हैं और ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से मोदी सरकार की टेंशन बढ़ी है, सरकार पर इसका क्या असर पड़ेगा। दरअसल चुनावी बॉन्ड को सरकार ने आरटीआई के दायरे से बाहर रखा था, यानी आम जनता आरटीआई के तहत चुनावी बॉन्ड से संबंधित जानकारी नहीं मांग सकती, जबकि कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि वोटर्स का अधिकार है, ये उनका हक है कि वो पार्टियों के फंड के बारे में जानकारी रखें कि किस पार्टी के पास कितना पैसा और कहां से आ रहा है। कोर्ट ने आगे कहा कि चुनाव आयोग को भी Electoralbond से संबंधित सारी जानकारी वेबसाइट पर देनी होगी। अब सरकार की दलील क्या थी? तो सरकार की दलील थी कि Electoralbond के जरिए पॉलिटिकल फंडिंग में ब्लैक मनी और गड़बड़ झाला रुक सकेगा। लेकिन कोर्ट ने साफ-साफ कह दिया कि आपकी चालाकी अब और नहीं चलेगी, काला धन रोकने के और भी दूसरे रास्ते हैं। अब दिक्कत यह है कि इस फैसले के बाद चुनावी बॉन्ड को ना बैंक बेच सकेंगे और ना जमा कर सकेंगे। जिन बैंकों में किसी का खाता है वो अब पार्टियों के खाते में चुनावी चंदा जमा नहीं कर सकेंगे। एसबीआई को राजनीतिक दलों द्वारा इनकैश कराए गए चुनावी बॉन्ड का विवरण देना होगा। वहीं इनकैश नहीं कराए गए Electoralbond की राशि खरीदार के खाते में वापस भी करनी होगी।
यानी अब इस योजना पर ब्रेक लग गया है। इससे राजनीतिक दलों की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, क्योंकि आम चुनाव करीब है और पार्टियों को चुनावी चंदे की सबसे ज्यादा जरूरत होगी। खासकर बीजेपी को सबसे ज्यादा झटका लगा है, क्योंकि सबसे ज्यादा चंदा भी उसे ही मिल रहा था। इसको समझने के लिए 2022-23 में राजनीतिक दलों को मिले चंदे के बारे में जानना होगा। तो आपको बता दें कि 2022-23 में भारतीय जनता पार्टी को कुल 720 करोड़ रुपए चंदे के रूप में मिला था। इसमें वैसे दानदाताओं के नाम शुमार हैं जिन्होंने 20,000 से ज्यादा रुपए चंदे के रूप में दिए हैं। बीजेपी को 2021-22 की तुलना में 2022-23 में 17.1% ज्यादा चंदा मिला। कांग्रेस को 2022-23 में कुल उनासी करोड़ नब्बे लाख रुपए चंदा मिला था। 21-22 की तुलना में उसे 16.3 फीसदी कम चंदा मिला। 2021-22 में कांग्रेस को पिचानवे करोड़ चालीस लाख रुपए चंदा मिला था। चंदों की संख्या की बात करें तो यहाँ भी बीजेपी आगे है, क्योंकि बीजेपी को कुल चार हजार नौ सौ सत्तानवे और कांग्रेस को मात्र एक हजार दो सौ पचपन यानी आधे से भी कम लोगों से चंदा मिला था। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से बीजेपी को कितना नुकसान हो गया है। 2 जनवरी 2018 में केंद्र सरकार चुनावी बॉन्ड योजना लेकर आई थी, यानी 2019 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले। Electoralbond के जरिए चंदा देने वाले डोनर का नाम और अन्य जानकारी दर्ज नहीं की जाती थी। इस प्रकार से दानकर्ता गोपनीय हो जाता। लेकिन हाँ, इसमें एक बात और है, ये दानकर्ता सिर्फ दूसरी पार्टियों के लिए गोपनीय रहता था। सरकार को सब पता होता था कि किसने किसको चंदा दिया है। तो इस योजना को जनवरी 2018 में घोषित होने के तुरंत बाद भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी कॉमन कॉज और एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स सहित कई पार्टियों ने चुनौती दी थी। कॉमन कॉज और एडीआर का प्रतिनिधित्व कर रहे वकील prashantbhushan ने इस पर तर्क दिया था कि नागरिकों को वोट मांगने वाली पार्टियों और उम्मीदवारों के बारे में जानकारी पाने का पूरा अधिकार है। अब इसी मामले में लंबी सुनवाई के बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित कर लिया था और अब जो फैसला आया है उसने तो केंद्र सरकार की नींद ही उड़ा दी। वहीं जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, मामले में राजनीति भी शुरू हो गई। बीजेपी पर आरोपों का दौर शुरू हो गया। कांग्रेस से लेकर तमाम दलों ने बीजेपी को घेरना शुरू कर दिया।
ElectoralbondScheme में ये व्यवस्था हटा दी गई। अब अगर कोई कंपनी किताबों में एक रुपया प्रॉफिट दिखाती है और चुपचाप से टेबल के नीचे से 100 करोड़ किसी पार्टी को चंदा दे देती है, तो मुझे और आपको इसकी जानकारी नहीं मिलेगी। हम तो यही मान लेंगे कि साहब इस कंपनी का एक रुपया प्रॉफिट है।
कांग्रेस नेता और लोकसभा सांसद राहुल गांधी ने कहा कि नरेंद्र मोदी की भ्रष्ट नीतियों का एक और सबूत आपके सामने है। भाजपा ने Electoralbond को रिश्वत और कमीशन लेने का माध्यम बना दिया था। आज इस बात पर मोहर लग गई है। राहुल गांधी के अलावा कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, चुनावी बॉन्ड योजना की लॉन्चिंग के दिन ही कांग्रेस पार्टी ने इसे अपारदर्शी और अलोकतांत्रिक बताया था।
इसके बाद कांग्रेस ने अपने 2019 के घोषणा पत्र में मोदी सरकार की संदिग्ध योजना को खत्म करने का वादा भी किया था। उन्होंने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हैं, जिसने मोदी सरकार की इस काला धन रूपांतरण योजना को असंवैधानिक बताते हुए रद्द कर दिया है। खड़गे ने आगे कहा कि हमें याद है कि कैसे मोदी सरकार, पीएमओ और वित्त मंत्री ने बीजेपी का खजाना भरने के लिए हर संस्थान, आरबीआई, चुनाव आयोग, संसद और विपक्ष पर बुलडोजर चला दिया था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि इस योजना के तहत पिचानवे प्रतिशत फंडिंग सिर्फ बीजेपी को मिली है और इसमें बचा कुचा जो है पांच परसेंट वो दूसरे दलों में बटा है। उन्होंने आगे कहा कि हमें उम्मीद है कि मोदी सरकार भविष्य में ऐसी चीजों का सहारा लेना बंद कर देगी और सुप्रीम कोर्ट की बात सुनेगी ताकि लोकतंत्र, पारदर्शिता और समान अवसर कायम रहे। अब राजनीति के जानकारों का मानना है कि इस फैसले को बीजेपी के लिए करारा झटका इसलिए माना जा रहा है क्योंकि अब सत्तारूढ़ पार्टी किसी को भी चंदा देने के लिए मजबूर नहीं कर पाएगी, बाध्य नहीं कर पाएगी, ना ही उस पर दबाव बना पाएगी, क्योंकि अब इस फैसले के बाद सारी जानकारी सार्वजनिक करनी होगी, किसके खाते में किसने कितना चंदा दिया और क्यों दिया। इसलिए कोर्ट के फैसले ने सरकार के पसीने छुड़ा दिए हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, व्हाट्सएप पर फॉलो कीजिए। हमें बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19 India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।